हेलो दोस्तों, joshmentor यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, पीआरटी की एक नई लिस्ट जिसकी बहुत दिनों से प्रतीक्षा थी वो आज यहाँ पर आ चुकी है। तो जिला uttarkashi की यहाँ पर जो है पीआरटी की नई लिस्ट जो है अपलोड हो चुकी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 5 अप्रैल 2022 को ये डेट लिखी गई है, लेकिन ये वेबसाइट पर आज ही अपलोड हुई है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चतुर्थ चरण की ये जो है waiting list है, तो मतलब फोर्थ waiting list यहाँ पर आपको दिख रही है। तो दोस्तों, इसमें ढेर सारे अभ्यर्थियों के जो बीएड से हैं उनके भी नाम आ चुके हैं, अट्ठारह पेज पूरे हैं, तो इसमें आप लास्ट तक बने रहिएगा। और यहाँ पर अगर काउंसलिंग की डेट की बात करेंगे तो 7 अप्रैल को यहाँ पर काउंसलिंग की डेट रखी गई है। तो दोस्तों हमारे साथ बने रहिएगा किन किन अभ्यर्थियों का नाम आया है ये जानने के लिए और किस बीएड वर्ष तक यहाँ पर नाम आया है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं लिस्ट थोड़ी सी साफ जो है वो अपलोड नहीं की गई है, लेकिन फिर भी हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे आपको यहाँ पर नाम जितने भी होंगे बताने की। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं नाम किन किन कैंडिडेट का नाम आया है। यहाँ पर ये ब्लैक हो रखा है तो मीनाक्षी उपाध्याय करके ये नाम है। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि नाम आपको क्लियरली दिख रहे होंगे कि किन किन स्टूडेंट का नाम आया है। अगर हम इनकी प्रशिक्षण योग्यता की बात करेंगे तो ये जो हैं ये डीएलएड से हैं दोस्तों यहाँ पर, और ये अभ्यर्थी जो हैं ये डीएलएड से हैं। इनके गुणांक की अगर हम बात करेंगे तो गुणांक आप यहाँ पर इनके देख सकते हैं। इसके अलावा अगर जनरल मैथ्स की बात करेंगे दोस्तों तो जनरल मैथ्स में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर किन किन कैंडिडेट का नाम आया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जनरल मैथमेटिक्स में इन कैंडिडेट का यहाँ पर नाम आया है। अगर इनके प्रशिक्षण योग्यता की बात करेंगे तो ये भी जो हैं ये भी डीएलएड से हैं और इनके गुणांक आप यहाँ पर देख सकते हैं 78 77 यहाँ पर गुणांक रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पर कुछ और कैंडिडेट हैं जिनका मैथमेटिक्स में नाम आया है, तो ये कैंडिडेट हैं जिनका नाम यहाँ पर आया हुआ है और इनकी भी प्रशिक्षण योग्यता जो है वो यहाँ पर डीएलएड है और गुणांक यहाँ पर लिखे हुए हैं। ओबीसी की बात करेंगे दोस्तों मैथमेटिक्स में फीमेल कैटेगरी में तो एक कैंडिडेट का यहाँ पर चयन हुआ है, नाम आप देख सकते हैं। और इसके अलावा अगर इनकी प्रशिक्षण योग्यता की बात करेंगे तो ये भी डीएलएड से हैं 76 गुणांक के साथ। एसटी मैथमेटिक्स फीमेल में किसी का नाम नहीं है। एसटी जनरल मेल की बात करेंगे तो यहाँ पर एक व्यक्ति का नाम इस लिस्ट में यहाँ पर है और इनके प्रशिक्षण योग्यता की बात करेंगे तो ये भी डीएलएड से हैं। और दोस्तों यहाँ पर एक नोटिस भी लिखा गया है ईडब्ल्यूएस मैथ्स के लिए कि उक्त अभ्यर्थियों में से यदि किसी अभ्यर्थी के गुणांक अधिक हों तो वो भी काउंसलिंग में प्रतिभाग करें, ऐसी दशा में उच्च गुणांक वाले अभ्यर्थी का चयन किया जाएगा। अगर आपको लगता है कि आपसे आपके ज़्यादा गुणांक है और आपका नाम नहीं आया तो आप यहाँ पर शामिल हो सकते हैं, ऐसा इसमें लिखा गया है। बीएड एससी मैथमेटिक्स फीमेल में यहाँ पर जीरो वैकेंट सीट लिखी है, यानी ये सीटें भर चुकी हैं। बीएड में अगर हम एससी कैटेगरी में बात करेंगे जनरल यानी कि मैं जो मेल एंड फीमेल दोनों कॉमन है उनकी बात करेंगे तो यहाँ पर 4 कैंडिडेट का यहाँ पर नाम आए हैं बीएड में। और बीएड वर्ष की बात अगर हम करेंगे तो आपको क्लियरली दिख रहा होगा यहाँ पर 2007 बीएड वर्ष का यहाँ पर नाम आया है एससी कैटेगरी में। यहाँ पर एक नोटिस और लिखा है कि विज्ञान गणित वर्ग में अभ्यर्थी न मिलने पर बीएड विज्ञान वर्ग गणित से यहाँ पर अभ्यर्थी जो है वो चुने गए हैं। तो बीएड में ईडब्ल्यूएस की अगर हम बात करेंगे मैथ से तो यहाँ पर कैंडिडेट का नाम आया है और अगर इनके बीएड की बात करेंगे तो 2007 बीएड वर्ष इनका रहा है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे होंगे बीएड की अगर हम साइंस की बात करेंगे जनरल फीमेल की ये लिस्ट है और बहुत ही धुंधली यहाँ पर जो है वो अपलोड की गई है। तो यहाँ पर अभ्यर्थियों के नाम पढ़ने में दोस्तों बिल्कुल नहीं आ रहे हैं।
लेकिन फिर भी जो नाम है हम अपनी तरफ से कोशिश करेंगे। यहाँ पर शायद पहला नाम रीना भंडारी करके हैं और दूसरा चंद्रा सुयाल करके है। तीसरे और चौथे नाम तो बिल्कुल भी विजिबल है नहीं दोस्तों, और ये मेन साइट जो है उस पर भी आपको कुछ ऐसे ही दिखेंगे। तो यहाँ पर अगर इनके प्रशिक्षण योग्यता की बात करेंगे तो ये अभ्यर्थी शायद डीएलएड से हैं, नहीं सॉरी ये भी बीएड से ही हैं। तो 2007 बीएड वर्ष के ये अभ्यर्थी यहाँ पर हैं और बीएड साइंस जनरल फीमेल में। इसके बाद अगर बात करेंगे बीएड साइंस की बात जनरल में, तो यहाँ पर अभ्यर्थियों के नाम जो हैं वो बिल्कुल भी विजिबल नहीं है। पहला नाम शायद यहाँ पर पंकज कुमार है, दूसरा प्रवीण करके है, तीसरा देवेंद्र दीपेंद्र है, चौथा विजय कुमार जी का है, पांचवा कुलदीप कुमार, छठवां मानेंद्र दत्त करके है और सातवां शायद रोहित कुमार, ऐसा कुछ लग रहा है। तो दोस्तों अगर इनके प्रशिक्षण योग्यता की बात करेंगे तो सारे अभ्यर्थी बीएड से हैं और यहाँ पर बीएड वर्ष अगर आपको दिख रहा होगा तो 2006 बीएड वर्ष यहाँ पर रखा गया है। इसके अलावा दोस्तों अगर लिस्ट में आगे चलें तो यहाँ पर फिर से यही लिखा गया है कि विज्ञान विषय में अभ्यर्थी न मिलने पर बीएड से वर्षवार वरीयता क्रम में लिया गया है। तो अगर यहाँ पर विज्ञान बीएड या विशेष बीएड की बात करें तो एक कैंडिडेट का यहाँ पर नाम दिख रहा है, शायद रीना भट्ट करके हैं, और इनके बीएड वर्ष की बात करेंगे तो 2007 इनका बीएड वर्ष यहाँ पर है। बीएड अगर साइंस में करेंगे एससी कैटेगरी की बात तो यहाँ पर चार अभ्यर्थियों का यहाँ पर नाम आया है। और अगर बीएड वर्ष की बात करेंगे तो 2007-2008 का यहाँ पर नाम आया है। रमेश चंद्र आर्य, इसके बाद शायद कविता है, फिर हेमंत करके शायद नाम लग रहा है और अंजू यहाँ पर नाम है। यहाँ पर अगली कैटेगरी में जो है दोस्तों एक अभ्यर्थी का नाम है बीएड 2008 का यहाँ पर चयन हुआ है एक्स सोल्डर यानी भूतपूर्व सैनिक कैटेगरी में, और ये हैं शायद मनोज घिल्डियाल करके ये नाम ऐसा कुछ लग रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर नाम विजुअल नहीं है लेकिन हम फिर भी कोशिश कर रहे हैं। अगर यहाँ पर ई डब्ल्यू एस की बात करेंगे तो एक स्टूडेंट का यहाँ पर चयन हुआ है फीमेल कैटेगरी में, और अगर इनके बीएड वर्ष की बात करें तो बीएड वर्ष 2007 यहाँ पर रहा है। बीएड साइंस की बात करेंगे तो दो कैंडिडेट के यहाँ पर नाम है अनूप और विनोद प्रसाद करके, तो यहाँ पर बीएड जो वर्ष है 2007 यहाँ पर बीएड वर्ष रहा है। इसके अलावा इन कैटेगरी में कोई भी सीट वैकेंट नहीं है। आगे चलेंगे लिस्ट में तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि जनरल साइंस अदर में अगर फीमेल की लिस्ट की बात करें तो दो कैंडिडेट का चयन हुआ है और ये दोस्तों जो है ये डीएलएड से हैं। इसके अलावा अगर यहाँ पर बात करें जनरल साइंस अदर में तो यहाँ पर आप नाम क्लियरली देख सकते हैं चार कैंडिडेट के, और यहाँ पर अगर इनके प्रशिक्षण योग्यता की बात करेंगे तो ये अभ्यर्थी भी डीएलएड से थे, तो ये अभ्यर्थी भी यहाँ पर डीएलएड से थे। गुणांक आप यहाँ पर देख सकते हैं। एसटी अदर साइंस में एक कैंडिडेट का नाम है अनुज नाम से हैं और ये भी डीएलएड से हैं। इसके अलावा अगर ओबीसी की बात करेंगे तो एक कैंडिडेट हैं आराधना सिंह और इनका भी यहाँ पर जो है डीएलएड है। तो गुणांक यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किन किन गुणांक पर यहाँ पर चयन हुआ है। इसके बाद दोस्तों अगर बीएड की बात करेंगे अदर साइंस कैटेगरी में तो यहाँ पर नाम आप देख सकते हैं दो कैंडिडेट का बिल्कुल क्लियर नाम आया हुआ है। और यहाँ पर अगर बीएड वर्ष की बात करेंगे तो 2007 बीएड वर्ष यहाँ पर रहा है। अगर एससी कैटेगरी में बात करेंगे तो यहाँ पर आप नाम देख सकते हैं क्लियरली, और अगर इनके बीएड वर्ष की बात करें तो 2006 बीएड वर्ष का यहाँ पर चयन हुआ है।
इसके अलावा इंग्लिश की बात करेंगे तो एक कैंडिडेट हैं पुष्कर सिंह और ये जो हैं ये बीएड से हैं, 2006 बीएड वर्ष यहाँ पर आया है नाम। और अगर जनरल ईडब्ल्यूएस की बात करेंगे फीमेल कैटेगरी में तो एक कैंडिडेट का यहाँ पर नाम आया है और बीएड वर्ष इनका 2006 है। हिंदी की बात करेंगे एससी कैटेगरी में तो दो कैंडिडेट का नाम आया है और बीएड वर्ष अगर आप यहाँ पर देख रहे होंगे तो 2004 और 2006 का यहाँ पर नाम आया है। एससी कैटेगरी में एक कैंडिडेट और बीएड वर्ष 2006। हिंदी ईडब्ल्यूएस में एक कैंडिडेट है यहाँ पर और बीएड वर्ष 2006 फिर से है। और इसके अलावा अगर हिंदी ईडब्ल्यूएस मेल की बात करेंगे तो यहाँ पर एक कैंडिडेट का चयन हुआ है और इनका बीएड वर्ष भी 2006 है। जनरल ईडब्ल्यूएस की बात करेंगे, अगर जनरल सब्जेक्ट है और जनरल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है तो चार कैंडिडेट का नाम है और बीएड वर्ष आप यहाँ पर देख सकते हैं। फीमेल में अगर हम बात करेंगे तो एक कैंडिडेट का नाम है और बीएड वर्ष भी 2006 है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो है अगला सब्जेक्ट यहाँ पर दिख रहा होगा, जनरल सब्जेक्ट है और जनरल कैटेगरी है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किन किन कैंडिडेट का यहाँ पर नाम आए हैं। एक बार मैं इसको जूम कर लेता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किन किन कैंडिडेट के नाम आए हैं। और अगर इनके प्रशिक्षण योग्यता की बात करेंगे तो इनका प्रशिक्षण योग्यता जो है वो शायद डीएलएड है और यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो इनके गुणांक आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो है अगली लिस्ट है जनरल सब्जेक्ट है और जनरल शाखा से ही है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनके नाम और ये भी अभ्यर्थी जो हैं वो भी डीएलएड से हैं। तो अन्य अभ्यर्थी जो हैं जनरल सब्जेक्ट और जनरल शाखा से वो ये हैं और ये भी डेफिनेटली अभी जो है वो डीएलएड से ही होंगे। इसके अलावा अगर जनरल ओबीसी की बात करेंगे, सब्जेक्ट जनरल है और कैटेगरी ओबीसी है, तो एक कैंडिडेट का यहाँ पर नाम आया है और ये भी जो है डीएलएड से हैं, गुणांक इनके आप देख सकते हैं। यहाँ पर अगर दूसरी लिस्ट जो इसके बाद है जनरल सब्जेक्ट में, तो चार कैंडिडेट का इसमें नाम आया है और यहाँ पर इनके प्रशिक्षण योग्यता की बात करेंगे तो डीएलएड से चार अभ्यर्थी हैं और गुणांक यहाँ पर आप देख सकते हैं। एससी कैटेगरी के जनरल सब्जेक्ट में अगर हम लिस्ट की बात करेंगे तो एक कैंडिडेट का आप यहाँ पर नाम देख सकते हैं और गुणांक यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे। इसके अलावा यहाँ पर अन्य कैंडिडेट जो हैं एससी कैटेगरी से ये हैं जिनका जनरल सब्जेक्ट में नाम आया है और इनके अगर गुणांक की बात की जाए तो गुणांक आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इनके कितने कितने गुणांक यहाँ पर रहे हैं। इसके अलावा जनरल सब्जेक्ट और एससी कैटेगरी में देखेंगे तो यहाँ पर दो कैंडिडेट का नाम यहाँ पर आया है और अगर इनके प्रशिक्षण योग्यता की बात करेंगे तो ये भी डीएलएड से हैं और इनके गुणांक यहाँ पर आप देख सकते हैं। फिजिकल हैंडीक्राफ्ट में देख सकते हैं आप एक कैंडिडेट का नाम है और इनका अगर हम नाम की बात करेंगे तो ये हैं वो कैंडिडेट जिनका इसमें नाम आया है और इनके अगर प्रशिक्षण योग्यता की बात करेंगे तो ये भी डीएलएड से हैं और यहाँ पर आप इनके गुणांक देख सकते हैं। एसटी कैटेगरी की बात करेंगे तो यहाँ पर एक कैंडिडेट हैं और यहाँ पर अगर इनके प्रशिक्षण योग्यता की बात करेंगे तो डीएलएड से हैं और गुणांक यहाँ पर हैं। फीमेल की बात करेंगे तो ये कैंडिडेट हैं जिनका फीमेल उसमें नाम आया है एससी कैटेगरी से, एसटी कैटेगरी से और गुणांक इनके यहाँ पर आपको दिख जाएंगे।
तो दोस्तों ये उत्तरकाशी ज़िले की लिस्ट है जिसका डीएल जिसका जो काउंसलिंग की डेट है वो सात अप्रैल को है। और इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इंग्लिश सब्जेक्ट में दो कैंडिडेट के नाम आए हैं, दोनों डीएलएड से हैं और गुणांक आप यहाँ पर देख सकते हैं इनके। इसके अलावा इंग्लिश जनरल की बात करेंगे तो यहाँ पर तीन कैंडिडेट के आपको नाम दिख रहे होंगे क्लियरली। और यहाँ पर अगर हम इनके प्रशिक्षण योग्यता की बात करेंगे तो तीनों डीएलएड से हैं और गुणांक आप देख सकते हैं कि 26 और 24 तक गुणांक यहाँ पर रहे हैं। दोस्तों ये अंतिम कैंडिडेट होंगे, इसके बाद शायद इसमें बीएड का नाम आएगा अगर जो सीट है वो वैकेंट होगी। और यहाँ पर इसके बाद इंग्लिश ओबीसी की बात करेंगे तो एक कैंडिडेट का यहाँ पर नाम है और गुणांक आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर इंग्लिश एससी में जो है वो एक कैंडिडेट का नाम है और इनकी प्रशिक्षण योग्यता की बात करेंगे तो ये भी जो है डीएलएड से ही हैं। इंग्लिश एसटी की बात करेंगे तो यहाँ पर एक कैंडिडेट का नाम है और ये जो है अभ्यर्थी ये भी डीएलएड से हैं और गुणांक आप यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों इसके बाद इस लिस्ट में अंतिम पेज बच जाता है जिसमें है हिंदी की लिस्ट। तो हिंदी जनरल और एससी कैटेगरी से है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो कैंडिडेट का नाम आया है जनरल में और फीमेल में। तो यहाँ पर अगर इनके प्रशिक्षण योग्यता की बात करेंगे तो तीनों कैंडिडेट जो हैं वो डीएलएड से हैं और ये इनके गुणांक हैं। तो दोस्तों ये पूरी लिस्ट यहाँ पर हो जाती है खत्म। इसके अलावा अन्य जिलों की लिस्ट भी जल्दी जल्दी आती रहेंगी, तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।